Hello everyone, this is Sumit Kumar and in this video I am going to talk about CMI का एग्जाम जो कि परसों हुआ है उसके बारे में और उसका मैं Possible Cut ऑफ और कुछ रिव्यूज के बारे में बातचीत करता हूँ। ठीक है, पहली बात देखो, जितने भी क्वेश्चंस मुझे मिले हैं उस क्वेश्चन के आधार पर यही लगा है कि क्वेश्चन का पेपर इस बार मॉडरेट था। जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर थे वो भी मतलब बहुत ही जानदार शानदार जैसे मतलब ऑलमोस्ट नहीं थे जो मुझे मिला है मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस। और जो सब्जेक्टिव थे जैसा यूजुअली सीएमआई का होता है, जो नॉन स्टार प्रॉब्लम थे, दो टाइप के प्रॉब्लम्स उसमें आते हैं, एक स्टार और नॉन स्टार। नॉन स्टार वाले थे, जो स्टार वाले नहीं थे वो मेरे ख्याल से थोड़ा बहुत जिनको पता होगा ग्रुप थ्योरी बेसिक और फील्ड का बेसिक नॉलेज, वो क्वेश्चन बनाए होंगे। और जहाँ तक बात रही स्टार वाले प्रॉब्लम्स, वो एज यूजुअल जैसा रहता है वैसा। तो जितने भी स्टूडेंट ने एग्जाम दिया है, जिनसे भी मेरी बातचीत हुई है, उन्होंने ये बोला कि सर इस बार का क्वेश्चन पेपर मॉडरेट था, आसान तो नहीं बोल सकते but compare to last year इस बार मॉडरेट था। क्योंकि क्वेश्चन पेपर मेरे पास है नहीं और जो मुझे क्वेश्चंस मिले हैं, अब सीएमआई का एग्जाम ऐसा एग्जाम है कि लोग देने के बाद दो दिन तक अपने ही आप में गुम होते हैं, है ना। उनको समझ में नहीं आता है कि मैंने क्या सब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर लिखा है, हाँ मैंने एग्जाम दिया है, ये एग्जाम उस लेवल का होता है। तो बट एनीवे, जो भी कुछ स्टूडेंट्स थे, जो मेरे स्टूडेंट भी थे, कुछ मेरे नहीं भी थे, उन्होंने जहाँ तक जो उनको याद था, जो उन्होंने बताया, उस बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ कि इस बार का क्वेश्चन का लेवल मॉडरेट। तो पिछले बार का let's suppose मान लेते हैं हाइपोथेटिकली कि मान लो दस मार्क्स है टोटल, और दस मार्क्स में पिछले साल का कट ऑफ था अगर पाँच, तो इस बार छः होगा। ठीक है, टेन परसेंट आगे पीछे होगा। ठीक है, not too much, ten percent का इंक्रीमेंट होगा। ठीक है, तो जो भी कट ऑफ रहा होगा वो टेन परसेंट के आसपास ही इस बार बढ़ सकता है। ठीक है, तो और जहाँ तक आपको लगता है कि आपके पास क्वेश्चंस है, सारे क्वेश्चंस आपको याद हैं वन से लेकर एंड तक, या सब्जेक्टिव का आपके क्वेश्चंस याद हैं, आपने उसमें क्या आंसर दिए ये भी आपको याद है, जहाँ आपको डाउट लग रहा है वो भी आप मुझे बता सकते हैं। वो सारी चीजें अगर हैं तो आप क्वेश्चन लिख के मेरे को मेल कर देंगे Noble Forum जीरो फाइव पे, so that I can give और बेटर। लेकिन जितने भी लोगों से बातचीत हुई है उनका यही मानना है कि इस बार का क्वेश्चन का पेपर मॉडरेट। अब इसमें दो लेवल के हो जाते हैं, एक जो बच्चे ग्रेजुएट लेवल के बाद जा रहे हैं और एक पोस्ट ग्रेजुएट के बाद। जो एमएससी के लिए एग्जाम दे रहे हैं उनका तो पता है कि स्टार के प्रॉब्लम्स मैटर नहीं करते, उनको जो नॉन स्टार प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व करने हैं, साथ ही साथ इधर ऑब्जेक्टिव का। और जो पीएचडी के लिए उनको तो स्टार में कम, मतलब एटलीस्ट वन टू दे कि इतना होना चाहिए। और उसमें से अम, जो स्टार प्रॉब्लम्स थे बहुत अच्छे थे, वो हमेशा ही उसके बहुत अच्छे होते हैं। एक हो भी सकता है, लेकिन इट्स I mean it's not so easy I would say कि चारों के चारों आपसे बन जाए। बहुत अच्छे अच्छे धुरंधर मैथमेटिशियंस वो चार के चार बन पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ऐसा नहीं कि लोग नहीं कर पाते, करते हैं, बट उसमें श्योरिटी नहीं हो पाती। लेकिन तो भी मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने करा होगा। तो उस बेसिस के आधार पे एमएससी का जो इस बार कट ऑफ रहेगा पिछले साल के कंपेरिजन थोड़ा सा बढ़ेगा, ठीक है, क्योंकि इस बार जैसा मैंने बताया क्वेश्चन का लेवल बहुत आसान नहीं था, लेकिन टफ नहीं था जैसा हर साल होता है सीएमआई का, मॉडरेट लेवल का पेपर था। सेम रीजनिंग गोज टू आपका पीएचडी का। तो इसलिए जैसा भी आपका एग्जाम रहा है आप उसका टेंशन मत लीजिए। और बहुत सारे स्टूडेंट्स का रिक्वेस्ट था कि सर प्लीज इसका रिव्यू कर दीजिए। देखिए जब क्वेश्चन पेपर मुझे सही अच्छे तरीके से ना मिले तो मैं उस पर कुछ कमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन आप लोग के इतने मेल्स थे, मैसेजेस थे, इनफैक्ट कमेंट सेक्शंस में बहुत सारे स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया, तो मैंने लगा कि चलो, तो जो भी स्टूडेंट ने एग्जाम दिया था मैंने सबका ओवरव्यू लिया, सबसे बातचीत करी पर्सनली, और यही निकल के आया कि क्वेश्चन का लेवल ठीक है। बाकी टेंशन मत लीजिए, आगे और एग्जाम्स हैं, उसको ध्यान दीजिए। ये एग्जाम क्यों खराब गया, अगर आपको मेहनत किया होगा, आपको लगा होगा मेरा एग्जाम बहुत अच्छा जाना चाहिए, तो एक बार ठंडे दिमाग से सोचने की जरूरत है कि एग्जाम क्यों खराब गया और उसको आप किस तरीके से आगे बेहतर कर सकते हो। उसमें लगता है कि गाइडेंस, सपोर्ट, ये सब की जरूरत है, तो come and join us second of June. Second of June से नेक्स्ट CMI ISI के लिए अच्छे स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो बाकी टेंशन लेने की जरूरत है नहीं, आने वाला एग्जाम आपका आईएसआई है, उसके लिए बेस्ट विशेस, और मन लगा के अपना पढ़िए, अच्छा कीजिए। मिलते हैं हम लोग बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियोस में। टेक।